नमस्कार दोस्तों, welcome to Kairos UPSC, right time at the right moment. तो चलिए शुरू करते हैं हमारे आज के सबसे पहला क्वेश्चन। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है, बांठिया कमीशन या फिर बंथिया कमीशन, आप जो भी बोल सकते हो उनको। Banthia commission seen in news recently is related to, आपको बताना है कि बांथिया जो कमीशन बनाया हुआ है यह किनके रिगार्डिंग है। क्या रिजर्वेशन इन लोकल बॉडीज़ में, सेंट्रल बैंक की डिजिटल करेंसी के लिए है, स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ के लिए है, या फिर RAILWAY का रिस्ट्रक्चरिंग करने के लिए है। चलिए बताइए इन चार में से क्या सही जवाब आएगा। जी हाँ, आपका सही जवाब है option A, reservation in local bodies. आपको पता होगा कि हमारे देश में संसद में अगर हम देख ले तो एससी और एसटी को कुछ सीटें रिजर्व किया हुआ है। जैसे कि लोकसभा में 84 और 47 सीट रिजर्वेशन रखने का प्रावधान है, लेकिन इसी तरह से लोकल बॉडीज़ में भी उनके रिप्रेजेंटेटिव फिक्स करने के लिए उनको रिजर्व, अ, उनका रिप्रेजेंटेटिव फिक्स करने के लिए उनको रिजर्वेशन दिया हुआ है। बस उसी तरह से अभी लोकल बॉडी में ओबीसी कम्युनिटी को रिजर्वेशन देने के लिए बांठिया कमीशन बनाया हुआ था। तो हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन ए, यानी कि रिजर्वेशन इन लोकल बॉडीज। चलिए अब देख लेते हैं कि यह कौन सा कमीशन है और क्या ब-, क्यों बनाया हुआ है। तो जयंत कुमार बांठिया कमीशन जो है, इनकी रिपोर्ट को ओबीसी, उनकी रिपोर्ट के हिसाब से ओबीसी को 27% रिजर्वेशन मिलना चाहिए। कहाँ पे? लोकल बॉडीज़ में। ठीक है, तो आपको याद रखना है जयंत कुमार बांठिया कमीशन किनके साथ जुड़े हुए है। चलिए चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन बहुत ही आसान दिया हुआ है आपको कि ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स किन के द्वारा रिलीज किया जाता है। आपके सामने ऑप्शन है World Economic Forum, Oxfam International, Sustainable Development Solution Network या फिर यूएनडीपी यानी कि यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम। चलिए बताना है आपको ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट किन के द्वारा रिलीज किया जाता है। जी हाँ, बिल्कुल सही बात है, डब्ल्यू ई एफ। चलिए तो आंसर आ जाएगा हमारा ऑप्शन ए। लेकिन यह क्यों न्यूज़ में था, इनके रिगार्डिंग आपको मेन चीज़ पता होनी चाहिए। तो रिसेंटली क्या हुआ है, सेवनटीन्थ एडिशन जो है किन का, ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट का 2023वां उनको रिलीज़ किया हुआ है किन्होंने, डब्ल्यू ई एफ ने। ठीक है, और यह क्या इवेल्युएट करता था, जेंडर पेरिटी इवेल्युएट कर रहा था। कितने कंट्री में? 146 कंट्री में, ठीक है। अब ये 146 को जेंडर पेरिटी के बेस पे इवेल्युएट करने के लिए मेन मेन चार डायमेंशन के बेस पे वो तय करता है। जैसे कि सबसे पहले हम ले ले तो इकोनॉमिक पार्टिसिपेशन एंड अपॉर्चुनिटी, कि आपके देश में महिलाओं को इकोनॉमिकली कितना पार्टिसिपेट किया जाता है और कितनी उनको अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड किया जाती है, ठीक है। और उसके बाद आपको बताते हैं दूसरा की इंडिकेटर एजुकेशनल अटेनमेंट, आपके देश में महिलाएँ कितने एजुकेशन डिग्री प्राप्त कर सकती है और एजुकेशन तक उनकी पहुँच कितनी है, ठीक है। चलिए दू-, तीसरा जो इंडिकेटर है वह है हेल्थ और सर्वाइवल। देखिए आपके देश में टीएफआर से लेके एमएमआर यह जो सारी चीज़ होती है, पर कैपिटा इनकम तो हमने देख ही ली, लेकिन साथ साथ हमें पर कैपिटल एवरेज एज के भी बारे में हमें पता होना चाहिए। हमारे से देश में अगर पुरुष और महिला दोनों को मिला के हम उनकी एवरेज एज देखते हैं तो उनमें से महिलाओं की जो एज है और महिलाओं की जो हेल्थ है उनके बारे में हमें देखना है, ठीक है। तो यह इंडिकेटर भी जेंडर पेरिटी के देखने के लिए बहुत ही कामयाब रहा है। और चौथा इंडिकेटर है जो है पॉलिटिकल एम्पावरमेंट, कि आपके देश में कोई भी महिला है उन महिला को लेजिस्लेशन में यानी कि आपके पॉलिटिकल सिस्टम में कितना पार्टिसिपेशन दिया जाता है, ठीक है। तो ये चार इंडिकेटर है, उनके बेस पे यह तय किया जाता है। अब इसी के बेस पे इंडिया को 127 रैंक मिला है, कितने में से? 146 में से, ठीक है। लेकिन अगर हम देखने जाए तो पिछले साल की तुलना में हमने काफ़ी इम्प्रूव किया हुआ है। हमारा पिछले साल था 135 और इस बार हम आए हैं 127 पे, ठीक है। हमने तकरीबन तकरीबन 8 पोजीशन और 1.4 परसेंटेज पॉइंट में प्लस किया हुआ है। चलिए चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, consider the following statements regarding worm holes. आपको वॉर्म होल्स के बारे में बताना है। पहला sentence, worm holes are consistent with the general theory of relativity. क्या वो जनरल थियरी रिलेटिविटी जो कि किन्होंने दिया थे, किन्होंने दिया था? हमारे ग्रेट साइंटिस्ट अल्बर्ट आइंस्टाइन ने दिए थे, ठीक है। तो क्या उनके साथ यह कंसिस्टेंट रहता है? जी हाँ, यह सेंटेंस सही है। दूसरा sentence, A wormhole might connect extremely long distance such as a billion light years. आपको पता होगा कि स्पेस में एस्ट्रोनॉमिकली जो भी हम यूनिट को तय करते हैं वहाँ पे डिस्टेंस का जो यूनिट है वो डिस्टेंस का यूनिट हम लाइट ईयर में काउंट करते हैं। ठीक है, अब लाइट ईयर का काउंट कैसे करते हैं कि प्रकाश की एक किरण रे एक साल में कितना दूरी तय करती है, उतनी दूरी को हम क्या कहेंगे, वन लाइट ईयर कहेंगे। ठीक है, तो यह billion of light years long हो सकते हैं, उनका डिस्टेंस हो सकता है। तो आपको बताना है इनकरेक्ट, और यहाँ पे पहला सही है, दूसरा भी सही है, तो हमारा ऑप्शन आएगा सही जवाब डी। ठीक है, यानी कि कोई भी गलत नहीं है। अब थोड़ा सा देख लेते हैं कि इनके बारे में क्यों चर्चा हो रही थी। तो wormholes are consistent with the general theory of relativity, but whether wormholes actually exist remain to be seen. अभी हमें पता नहीं है कि क्या ऐसा सही में है, तो है तो हमें अभी देखना बाकी है। तो इसी के रिगार्डिंग साइंटिस्ट ने अपनी स्टडी को टू डी और थ्री डी के ऑब्जेक्टिव बेस पे उन्होंने एक फोर्थ स्पेशियल डायमेंशन डेवलप करने की बात किया है। तो इसके बेस पे हम वॉर्म होल्स की और ज़्यादा स्टडी कर सकते हैं। ठीक है, चलो चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन इंटरनेशनल रिलेशन के बेस पे बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आपको पूछा जा सकता है कि नाटो प्लस कंट्री में कौन आता है। आपको बताना है नाटो प्लस जो फाइव देश है उनमें से कौन कौन से सही जोड़ यहाँ पे दिया है। तो आपको पता होगा कि इंडिया तो ऐसे कोई कंट्री में आता नहीं है। ठीक है, तो जहाँ पे इंडिया देखा वहाँ पे इंडिया को काट दो, भैया बी में इंडिया है यहाँ पे नहीं आएगा, सी में इंडिया है यहाँ पे भी नहीं आएगा, तो ऑप्शन बी और ऑप्शन सी आपका गलत हो गया। ठीक है, अब देखते हैं ऑप्शन ए और ऑप्शन डी में। तो यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया है, यहाँ पे भी ऑस्ट्रेलिया है, यहाँ पे न्यूजीलैंड है, यहाँ पे भी न्यूजीलैंड है, यहाँ पे जापान है, यहाँ पे भी जापान है, यहाँ पे साउथ कोरिया है, यहाँ पे भी साउथ कोरिया है, पर यहाँ पे इजराइल है और यहाँ पे यूक्रेन है। ठीक है, तो देखिए यूक्रेन जो कंट्री है, यूक्रेन को अभी फुल मेंबर बनना था नाटो का, और इनकी जो भी प्रोसीजर थी उनके बेस पे रूस ने उनके ऊपर हमला कर दिया। ठीक है, अब यूक्रेन नाटो प्लस में होगा तो इतना जल्दी तो करेगा नहीं कि भाई मुझे नाटो में ही शामिल होना है, चलिए कोई दिक्कत नहीं, हमें नाटो प्लस तो मिला हुआ है ना, तो इसी के बेस पे हम यूक्रेन को यहाँ से काट सकते हैं। और आ, एक और चीज़ यहाँ पे सॉलिड आंसर आएगा इजराइल। क्यों? क्योंकि मान लो नाटो जो कंट्री है, यह नाटो कंट्री में सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन कौन देता है? यूएसए देता है। मीन्स कि नाटो का जो भी लीडर है, यह लीडर देश में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट कौन किसका है? यूएसए का है। और आपको पता होगा कि यूएसए हमेशा इजराइल के साथ साथ खड़ा रहा है। क्यों? क्योंकि यूएसए में है आपकी डेमोक्रेसी, और यूएसए की डेमोक्रेसी में वहाँ की जो बिजनेस लॉबी है, बिल्डर लॉबीज जो है, वहाँ पे यहूदी का प्रभाव ज़्यादा है और यहूदी के लिए इजराइल अपनी मातृभूमि है। ठीक है, तो जहाँ जहाँ यूएसए रहेगा वहाँ वहाँ उसका भाई इजराइल साथ होगा। तो यहाँ पे इजराइल आएगा, तो ऑप्शन हमारा ए बिल्कुल सही साबित होता है। ठीक है, देख लीजिए एक बार, अभी नाटो प्लस कौन सा देश है? तो जो नाटो के अलावा जो दो देश है जिनको अमेरिकन संसद ने, अमेरिकन सेनेट ने क्या दिया है? नाटो प्लस फाइव का स्टेटस दिया है। ठीक है, ऐसे पांच देश जो है उनका मिला के नाटो प्लस फाइव किया जाता है। इनमें अभी छः होने की बात हो रही है। क्यों? क्योंकि यूएस के सेनेट ने यह ऑफर हमारे प्यारे भारत को भी दिया है, लेकिन आपको पता होगा कि भारत इनको सिलेक्ट करेगा नहीं, क्योंकि भारत अपनी इंटरनेशनल रिलेशन में क्या चाहिए उनको? ऑटोनॉमी चाहिए। ठीक है, अगर हम इस देश में शामिल हो गए, इस ऑर्गेनाइजेशन में शामिल हो गए, तो हमारी ऑटोनॉमी चली जाएगी। अब हम एक बार यूएसए और एक साथ रशिया के दोनों के साथ बातचीत करने की कैपेसिटी नहीं रख पाएंगे। तो फिलहाल यहाँ पे कौन-कौन से देश है? ऑस्ट्रेलिया है, न्यूजीलैंड है, जापान है, इजराइल है और साउथ कोरिया है। ठीक है, तो आपको याद रखना है। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपको पूछ रहा है, consider the following statements related to Gaganyaan. चलिए आपको गगनयान जो कि हमारा क्या है, क्रूड ऑर्बिटल स्पेसक्राफ्ट है, उनके बारे में आपको करेक्ट सेंटेंस पूछना है। चलिए करेक्ट सेंटेंस क्या है? The crewed mission is plan to be launch on ISRO's G S L V Mark three. Yes, बिल्कुल सही बात है। अब तक हमारे जो भी लॉन्च व्हीकल थे वो पी एस एल वी थे, लेकिन इस बार जो हम भेजने वाले हैं गगनयान को वो जाएगा जी एस एल वी से। अभी लेटेस्ट ही हमने जब चंद्रयान थ्री भेजा था उसमें हमने इनका इस्तेमाल भी किया हुआ है। दूसरा sentence, Vyommitra a female looking robot will accompany the other astronauts in the mission. जी हाँ, व्योम मित्रा को भी हम साथ में भेजने वाले हैं, जो कि कौन है, एक फीमेल जैसा लुक रखने वाली रोबोट है। तो यहाँ पे दोनों के दोनों सेंटेंस सही है, हमारा आंसर आ जाएगा option C, both one and two. ठीक है, यहाँ पे बहुत सारी इंफॉर्मेशन आपको दी हुई है हमारे गगनयान के बारे में। आप चाहे तो वीडियो को यहाँ पे पॉज करें, एक स्क्रीनशॉट ले लें या यहीं पे पढ़ के आगे वीडियो कंटिन्यू कर सकते हैं। ठीक है, चलो अब मिलते हैं हमारे नेक्स्ट सेगमेंट यानी कि स्टेटिक क्वेश्चन जो कि UPSC के पीवाईक्यूज के होते हैं। ठीक है, चलिए उनमें सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है। With reference to cultural history of India, consider the following statement. और इन स्टेटमेंट के बारे में आपको करेक्ट सेंटेंस कौन सा है वह बताना है। ठीक है, चलिए सबसे पहला सेंटेंस बता रहा है most of the Tyagaraja kritis are devotional song in praise to Lord Krishna. Tyagaraja की कृतिज के बारे में बताया जाता है कि यह ज़्यादातर किनको, लॉर्ड कृष्णा को ही क्या करते थे, उनको प्रेज करते थे, उनकी पूजा करते थे। दूसरा, Tyagaraja created several new raga. क्या त्यागराज ने कुछ नए राग निर्माण किए थे, उनको बनाया था? देखिए यह बहुत ही जनरल सा क्वेश्चन है, आप ऐसा किसी भी हमारे संत के बारे में ऐसा नहीं कह सकते कि उन्होंने कोई नया राग या नया गीत ऐसा कुछ नहीं बनाया था। ठीक है, तो दो तो सही होगा ही होगा। अब जैसे ही दो सही होगा आपका ए जो है यह गलत हो जाएगा क्योंकि उसमें दो नंबर नहीं है। ठीक है, अब बता रहे हैं कि अन्नामाचार्य और त्यागराज जो थे यह कंटेम्प्ररीज थे। नहीं भैया, त्यागराज कब हो गए और अन्नामाचार्य कब हो गए, दोनों के बीच में सालों का डिस्टेंस है। चलिए आप बताइए कि अन्नामाचार्य और त्यागराज कौन सी कौन सी सेंचुरी के बीच में हो चुके हैं। ठीक है, तो तीसरा तो हमारा गलत है ही। अब जैसे ही तीसरा गलत है, हमारे यहाँ पे सी में गलत है तो सी गलत हो गया, डी में भी तीन है तो डी भी गलत हो गया। देखिए ऑप्शन हमारा सही जवाब हमें टिक किया करना है ऑप्शन बी, यानी कि दो और चार क्या है, करेक्ट है, जबकि मैंने अभी चार तो पढ़ा भी नहीं है। ठीक है, यही होती है कौन सी टेक्निक, एलिमिनेशन टेक्निक। लेकिन अभी फिलहाल UPSC ने इसी को एलिमिनेट कर दिया है। कैसे एलिमिनेट कर दिया है? UPSC ने इस क्वेश्चन में क्या पूछा है कि भैया बता दीजिए कि इन चार में से कौन-कौन से सेंटेंस क्या है, करेक्ट है। अब UPSC यह पूछ रही है कि भैया हमें यह नहीं पता चल लगाना है कि कौन से करेक्ट है, आप हमें इतना बता दो कि चार में से कितने करेक्ट है, एक करेक्ट है, दो करेक्ट है, तीन है या चारों चार है। हमें ये नहीं जानना कि कौन सा वाला करेक्ट है, लेकिन सिर्फ नंबर बता दो कि इतने करेक्ट है। ठीक है, तो Annamacharya kirtans are devotional song in praise to Lord Venkateswara. ठीक है, यह भी सही सेंटेंस है, तो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, दो और चार। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपको पूछ रहा है प्रेम वाटिका पोएम जो है प्रेम वाटिका पोएम उन वो लाइफ है किसके बारे में? कृष्णा के बारे में, जिनको कंपोज किन्होंने किया था। चलिए बताइए कि प्रेम वाटिका जो कि कृष्णा के जीवन के ऊपर जो स्टोरी है, वो काव्य है, पोएम्स है, उनको कंपोज किन्होंने किया था? क्या बिहारी ने किया था, सूरदास ने किया था, रक्षण ने किया था या कबीर ने किया था? ठीक है, अगर आपको पता होगा तो आपको यह बताना है कि बिहारी की कौन सी फेमस कृति है, सूरदास की कौन सी फेमस कृति है, कबीर की कौन सी फेमस कृति है, और रक्षक की जो कौन फेमस कृति है वो तो यही है, क्या नाम है उसका? प्रेम वाटिका। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि रक्षक। ठीक है, चलो चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपको पूछ रहा है which reference to the Mian Tansen, Mian Tansen which one of the following statement is not correct. चलिए आपको बताना है कि इन चार में से कौन सा सेंटेंस सही नहीं है। हम नीचे से जाते हैं। तानसेन इन्वेंटेड मैनी राग्स। देखिए अभी मैंने पिछले वाले क्वेश्चन में बताया कि भैया ऐसे बड़े-बड़े जो हमारे हिस्टोरियंस, हमारे जो संत मुनि या हमारे जो ग्रेट पोएट्स हो चुके हैं, उन्होंने कुछ ना कुछ तो हमारे आर्ट एंड कल्चर के लिए कंट्रीब्यूट किया है। ठीक है, तो यहाँ पे डी बहुत जनरलाइज क्वेश्चन था, तो यह एक सही सेंटेंस है। दूसरा देखते हैं, Tansen compose song on his patrons. ठीक है, ता-, तानसेन ने कंपोज किए थे सॉन्ग उन his patrons. अब हिज का मतलब क्या है, तो उसके लिए हमें और आगे देखना पड़ेगा। Tansen compose Dhrupad on Hindu god and goddesses. चलिए ये बात तो सही है कि तानसेन ने हिंदू देवी देवता के ऊपर ध्रुपद में कंपोज किया था, लेकिन अभी हमें यह देखना है ना सी में कि यह किनके द्वारा पैट्रन किया जाता। तो आइए आते हैं हमारे ऑप्शन ए की ओर। Tansen was the little given title given to him by emperor Akbar. क्या तानसेन को अकबर का टाइट, अकबर ने टाइटल दिया था, और क्या तानसेन ने कंपोज किए थे सॉन्ग अकबर के पैट्रन्स में? तो सी तो सही है, लेकिन ए कैसा है, गलत है। तानसेन को मियाँ तानसेन का जो बिरुद है वह अकबर ने नहीं दिया था। चलिए आप बताइए वो किन्होंने दिया था। मैं आपको अगर एक हिंट दे दूं तो वह जो किंग था यह एमपी से बिलोंग करता था, यानी कि आज के मध्य प्रदेश से बिलोंग करता था। ठीक है, तो फिलहाल यहाँ पे हमारा सही आंसर है option A, Tansen was not given title by Akbar. चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बहुत आसान सा सवाल है, आप लोग चुटकी बजा के कर दोगे कि भैया बनी ठनी जो पेंटिंग है यह कौन सी स्कूल की है। ठीक है, क्या बूंदी की है, जयपुर की है, कांगड़ा की है या किशनगढ़ की है? तो आपको सबको पता होगा क्या आएगा इसका जवाब, किशनगढ़ शैली आएगा। ठीक है, सही जवाब होगा ऑप्शन डी। चलिए चलते हैं आज के आखिरी क्वेश्चन की ओर। आखिरी क्वेश्चन आपको पूछ रहा है, head of the military department under the recognise central machinery of administration during Akbar's reign was. आपको इतना बताना है कि अकबर के टाइम पे, अकबर के समय पे जो सेंट्रल मशीनरी थी किन की, हमारी उनके मिलिट्री डिपार्टमेंट की, वो उनको जो कंट्रोल करके रखता था, उनका जो हेड था, उस हेड को क्या बोलते थे? ठीक है, क्या उनको दीवान बोलते हैं, क्या उनको मीर बख्शी बोलते थे, क्या उनको मीर सम्मान बोलते थे, या फिर सिर्फ बख्शी बोलते थे? तो इस सेंटेंस का, इस क्वेश्चन में जो पूछा गया है उनका सही आंसर आएगा ऑप्शन बी, यानी कि मीर बख्शी। ठीक है, मीर बख्शी इसका सही जवाब आएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में इतना ही। आने वाले समय में और क्वेश्चन देखेंगे, तब तक के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। Thank you.